पंजाब युनिवर्सिटी में सिनेट चुनाव को लेकर राजनीती लगातार गर्माती जा रही है इसको लेकर पिछले 13 दिनों से सभी चुनाव करवाने को लेकर नहीं मान रहे जिसको लेकर प्रदर्शन और भी तेज होता जा रहा है आपको बता दें इसे अब किसान नेताओं का भी समर्थन मिलने लगा है किसान नेता बलदेव सिंग सिर्सा वीरवार को पंजाब इनिवर्शिटी पहुचे जहां पर उन्होंने कहा कि वो छात्रों के साथ हैं और छात्रों का किसानों को समर्थन मिलता रहेगा कि खबरां दे पड़ी आयां पर मतलब बिलकुल देश दे अंदर कोई किसे किसम दे शब्द दा कोई परोसा ही नी रहा इस थे खोद दुना दे नमाएंदे पिछली बार आई सी इससे जगाते जिसे तुसी खड़े हैं उन्हा ने क्या सी के पांच तरीक तो बाद जड़ा अगला एतवा रहुदा आसी चूना उस दरोच करा देंगे आज जे खबारां चे कुछ होरी खबर हो दिया उन्ही जा शबीनू अगले मिने दिनू चूना उन्गे एता मतलब किया तुसी क्यों नहीं नोटिस आ गया जी फलाना चले गया जी इन नहीं बीजेपी दिया दूज्जीया सूबियां चे सरकारां मारी जी चिठी लिखवा जा using लोगे चारे जो लोगे सांगने माहा हूव कुछनी यह जो नहीं होना गिया जि kinda सद्सक्रापारी subscribed पूरा जूतने सब्सक्राइब नार रही है चुरू तो नाला जो पहलों भी तर नाला लगा है उतन वी आनके बोलके गहां पिकसान जते बंदियां पूटा के प्रेजडेंट मृत्यूंजे ने कहा कि सिनेट चुनाव ना होने दिना गलत है पिछले एक साल से गवर्निंग बोटी ने की है पंजाब यूनिवर्सिटी के स्थिती चर्मर आ गई है और अब उसको लेकर सभी छातर संग सभी टीचर और सिनेटर एक मंच पर आ गई है सिनेट चुनाव होने ही चाहिए इसलिए वो अपनी तरफ से हर संभव कोशिश यह टाल मटोल है एक जो एक रास्ते पर जो चल रहे हैं सिनेट के नहीं गठन करने के बारे में उन्होंने जो एक गलत डिसीजन ले रखा जिसके करण हम भूगत रहे हैं अल्टिमेटली उसी रास्ते पर वो किसीन किसी तरह से इसको पॉस्पॉन करने के रास्ते पर जले ह कि यह पॉस्पॉंड होएगी तो यह होकर रहेगी और इसमें हम अब आप देख सकते हो कि चुकी पुरी तरह से इन्वर्सिटी की ववस्था चरमारा चुकी एक साल से उपर हो गया गबर्निंग बाडी नहीं है दो सो से उपर ऐसे मुद्दे हैं जिन पर की उपका संग्याल लेना जरूरी है आप हमें बताओ ना कि इस स्थिती में जो स्टेक होल्डर से क्या करें प्रदर्सन के अलाबा उनके पास कोई रास्ता नहीं बचा उनको पता चल गया है कि अभी जो है वो किसी तरह की और कोई राजनिती नहीं कर सकते हैं वहीं प्रोफेसर मंजीत सिंग ने कहा कि ये सबसे बड़ी ताना शाही है ऐसा पहली बार ने की है कि सिनेट चुनाब को नी जा रहे हैं हर बार सिनेट चुनाब होते हैं और सिनेट और सिंडिकेट ही पंजाब युनिवर्सिटी के क्योंकि देड़ी चोड होंती हो लोगतां से ठीके ना रहू हुए ते जगो स्टूड़न्ट आने सिखने ही जड़ी आलेक्शन मुहापना मीधवार चोनना लेक्शन कर देड़ी है जड़े लीडर्स पैदा हुजेने हो उनिरस्टी देश्टे पैदा हुए पढ़े हुए प पंजाबी पंजाबी तो उबरा साड़ी हुए पंजाबी तो ओबरा साड़ी पराक्त सथे सब्सक्राइब देखो एक लोगतंतर दाला के जड़ा काना जो लगातार शुन तो चलता हारे है लागतार है यह बंद कीता जा रहा है अज इससे वास्ते से आई हैं अजी पूरन आज आया ति इस घृट इती है कि एजड़ी सड़ी नौजवाने सड़ा पर वेक्षा है एजड़ी सड़ी विद्धारे ने इन अनुत जड़ा ए आरे सब्सक्राइब कर रही है एगल्ब था असी है नहीं फिलहाल पंजाब युनिवरसिटी का मौखल बहुत ही कर्म नजर आ रहा है क्योंकि प्रदर्शन लगाता तेज होता जा रहा है लेकिन सिनेट चुनाव करवाने को लेकर बाइस च्रांसलर की और से कोई पॉजिटिव रिस्पॉंस नहीं दिखाई दे रहा अब देखने वाल भूगी के आगे आने वाले समय में ये प्रदर्शन और क्या रुख लेता है पंजाब के इस्टी टीवी के लिए चंडगर से भगवत सिंतिर्पो